हतियार है, मास्क जरूर पहनिए और शुर्वात बड़ी खबर के साथ कर लेते हैं बड़ी खबर आ रही है यूपी से एक दिन पहले लखनाव में पकड़े गए संदिग्द आतंक्यों के पास से ATS को राम मंदिर के आसपास के नक्षे बरामद हुए है News 18 के अजीज सिंग की खबर है कि संदिग्द आतंक्यों के पास से काशी, मतुरा और धार्मी किस्तल कई ऐसे हैं जिनके नक्षे ATS को मिले हैं साथ ही प्रदेश के कई बड़े शहरों और साजनिक और धार्मी किस्तलों के डिटेल्स भी गिरफतार संदिग्दों के पास से बरामद हुई है इसके अलावा संदिग्द आतंकियों के पास से टेलिग्राम, वीडियो कॉल, वाटसेप कॉल की चाटिंग के सबूत भी हाथ लगे हैं और उसी हिसाब से इनके नेट्वा कहां कहां फेले हो सकते हैं इनका क्या कोई साती भी है जो कहीं चिपा है उनकी तलाश में अलग-अलग जगाओं पर इस वक्त छापे मारी भी चल रही है लेकिन किस तरीकी की साज़िश रही होगी अंदासा आप लगाईए काशी मतुरा गोरपूर का एक नक्षा भी इनके पास बरामद हुआ है लेकिन जैसे टीम वहाँ पर पहुची इन्होंने नक्षे को जलाने की कोशिश भी की लेकिन जो तार अभी मिलते हुए नजर आ रहे हैं वाटसअप चैट के तमाम वीडियो कॉल के उनको अभी खंगाला जा रहा है हमाई साथ अजीद इस वक्त जुट चुके हैं अजीद किस तरीके की ये सासिश थी क्योंकि अलग-अलग जिगहों के नक्षे बरामद हुए है अजीद के बिलकूर अर्पिता बड़ी खबर इस वक्त की है यूपी एटियस को बड़े सुराग हाथ में लगे हैं उनके पास से राममंदिर और कासी विस्टनाथ के आसपास के नक्षे बरामद हुए है अजीद के साथ साथ कासी मत्रा के नक्षे बरामद हुए है और बकड़ा जो नक्षे मिले उसमें रेड कलर से उन्होंने पिन पॉइंट किया हुआ है कि हमको कहां क्या करना हुआ है जो प्रेसर कुकर बम है वो खुद खरीद कर लाते थे खुद बनाते थे और 3,000 रुपए में जो एक प्रेसर कुकर लाते थे उसको अलग से त्यार करते थे और बनाते थे इस नक्से में इस बात का भी पता चला है कि ये सिर्फ कासी एउद्या और मतुरा यानि राम मंदिर कासी विसना थी इनके टार्गेट पर नहीं था उत्तर पर देश के दर्जन भर जिले जो सार्गनिक अफ्थान है जो पब्लिक प्लेस है या बड़े जहां भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं वहां एक उसर प्रेसर कुकर बं का इस्तिमाल कर सकते थे और बक्यादा उसी की ये रेकी कर रहे देख पहले आयद्या और कासी को टार् रिमाननरजी मांगी जाएगी एक श्रेस पूस्तार करने के लिए उन्हें के लिए एक खपते कमने के लिए राPe आतंकियों के पास पे होती है और अल्काइदा के आतंकिये इस बात का सबूत है ठीक है अजीत आपसर रहे साथ इसी बीच एक और बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से ही आ रहे है कल दो संदिग्द की लखनाउ से गिरफतारी के बाद आज एटियस की यूपी के कई शेरों में छापे मारी हो रही है और इस बीच जानकारी तो ये भी की कानपूर से दो संदिग्दों को पकड़ा गया है न्यूज 18 के अजीद सिंग की खबर है कि अलग अलग शेरों से छे और लोगों को पकड़ा गया और उनसे पूछताच की जा रही है यूपी पुलिस ने बनारस, आयोध्या, कार्शी और मतुरा समेथ कई बड़े शेरों में हाई एलर्ट जारी किया है अजीद यानि छे लोग देखिए अभी पकड़े गये हैं यानि ये लंबा तार कनेक्शन नजर आ रहा है लंबा कनेक्शन जिसको खंगालने की कोशिश है ये छे लोगों से पूछताच में भी तक कुछ साफ हो पाया पूछताच से ही बरामद हुआ कई छारे चीज़ें बरामद हुई ये पता चला कि ये प्रेसर कूकर बं लाता था और जो मुसीर जो पकड़ा गया है वो इरिक्सा की बैट्पी का इस्तेमाल इस प्रेसर कूकर बं में करता था तो कई सारी चीज़ें ATS को मिली हैं और ATS उसी दिशा में काम कर रही क्योंकि ये बहुत बड़ा आतंकी हमले की साजिस थी उत्तरपदेस का एक जिला सिर्फ नहीं उत्तरपदेस के दरजन भरजिले इनके निसाने पर थे और ये 15 अगफ को उत्तरपदेस में साजिस करते और पूरी UP को दाला देते बड़े-बड़े राजनेता इनके निसाने पर थे अब लगबग छे लोगं की जो गिरफतारी की गई, फिरासत में लिएगे, उनसे पूस्ताच जारी है, जो दोनों आतंकी पकड़े गए हैं, मुसीर और साहिद जो पकड़े गए हैं, उनके जो परिवार की लोग हैं, उनको भी ATS ले गई और उनसे अलग-अलग जगहों पर पूस्ताच की जा रही है, उनके गाउं पर भी ले जाया गया है, कि वहां कब का बाया, किन-किन लोगों के संपर्ग में था, क्या कनेक्शन है तो इन सब की जहां चेटियस कर रही है, रहिए ज़र आप साथ और आनंद भी हमाई साथ है, आनंद आपका भी रुख करूंग Special Cell 6 आतंकियों को गिरफतार किया, जिन में से कुछ यूपी के थे, आनंत वारी की खबर, कि लखनाओं से गिरफतार किये गए दो आतंकियों का हैंडिलर उमर हलमांडी दरसल यूपी के संभल कर रहने वाला है, हलमांडी का असली नाम सेयत अक्तर है, जिसने पाकिस्तान ज उस्मान भी है और ये दोनों ही अलकाइदा के आतंकी अब्दुल रह्मान से मिले थे आनन यानी देखिए अब तार यहां से भी जुटते नजर आ रहे हैं टीम कब पहुचने वाली ये लखनों और जो इक दूसरा भी आतंकी बताय जा रहा है उसके बारे में भी कोई चांदकारी मिल रही है क्या अजी देखिए यूपी एटीएस के जो चीफ हैं उनसे अभी न्यूज एटीम की बात हुई और उन्होंने कहा है कि वो लगतार दिल्ली पुलिस के संपर्क में है नाईय के अधिकारियों के अभी संपर्क में है क्योंकि जाहिर तोर पर दिल्ली पुलिस की इस पैदा सेली वो यूनिट थी जिसमें सबसे पहले एक्यू आईयस के जो एक्यू आईयस के इंडिया मॉडियूल है उसका बंडा फोड किया था और उसमें डेज भर से अलग अलग जगों से छे लोगों को गरतार किया था जिसमें दो लोग जो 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 मुहम्मद आसीप और जफर ये संबल के रहने वाले थे जो दिल्ली पुलिस के सूत्र बता रहे हैं और जो सुरक्षा एजंसियों के सूत्र बता रहे हैं कि उत्तरपदेश का जो संबल एक बहुत बड़ा गड़ है अभी और पहले भी रहा है जहां से कि अलकाइदा अपने नेटवर्क को इंडिया मे फ्लाने के लिए काम करता है उनीक वहीं से एक जो सक्स था जिस जो बीच में जो ड्रोन हमला है उसमें मारा भी गया था इसके बाद जो है जो जिसको नाम अभी अहलमंडी बताय जा रहा है जरसल वो सैयद अक्तर है जो इस पदर से जो जानकारी मिल रही है सुरक्षा एज करें कि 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 लोगों से वहाँ पे उसने मुलाकात की थी क्योंकि दिल्ली पुलिस की इस पैज़र से लगले 15-20 दिनों में जो अलकाइदा का एक बड़ा अतंगवादी था डॉक्टर सभी लहमद उसके खलाप एक सप्लीमेंटरी चार्शिट दाखिल करने वाली और उसमें अलकाइदा का जो पूरा नेक्सेज है इंडोस्तान में कैसे तभाई मचाना था उसका पूरा खुलासा भी उस चार्शिट में किया जाएगा जिसके बहुत सारे अंश जो है वो न्यूज एटीन के पास है कि किस तरह से कबूल नामे में डक्टर सभी इमर ने बताया है कि क बड़ी सासिश भी सीधे-सीधे तौर पर नाकाम हुई आप रहिए जरा साथ देखे कल दरसल एटीस की टीम ने लखनाओ के काकोरी से दो आतंकियों को गिरफतार किया था 15 अगत से पहले यूपी की कई शेरों को इनको दहलाना था अलकाइदा की एक बड़ी सासिश थी ज कई बड़ी सासिशों का परदाफार्श होने की उम्मीद है यूपी एटीस ने इस ऑपरेशन के दौरान दो आतंकियों मिनहास एहमत और मसरुद्दीन को गिरफतार किया मसरुद्दीन को सीता पो रोड लखनाओं से गिरफतार किया गया मसरुद्दीन से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद हुए गिरफतार किये गये आतंकी 15 अगस से पहले उत्तर प्रदेश में किसी बड़ी आतंकी वार्दात को अंजाम देने की फिरा आखिवित थे जरह ये दो तस्वीरे देख लीजे दो संदिक दातंकी कली गिरफतार हुए हैं बड़ी सासिश इनकी थी जिसको नाकाम किया गया है बकाइदा विसफोटक मिले हैं प्रेशर कूकर में बम मिले हैं तो ये कुल मिला कर देखिए आप किस तरीके से यूपी को देलाने किस सासिश इन आतंकीों के दोरा रची जा रही थी कितने और इनके साथी थे इसलिए अलग-अलग जगाओं पर छापे मारी हो रही ताकि जल्द से जल्द उनको भी पकड़ा जा सके और पूरा इरादा इनका समझा जा सके कि किस तरीकी कि सासिश इनोंने रचने की मन्शा बनाई थी यूपी सरकार के अपर मुख्य सचिव ग्रे अवनीश अवस्ती ने न्यूज 18 से बातशीत में कहा कि गिरफतार आतंकियों के अलग-खाइदा के होने के पर्याप सबूत है और 15 अगस्त के लिए बड़ी सासर शची गई थी उत्तरपदेश की ATS ने बड़ी काम्याबी हासिल किया उत्तरपदेश के कई इलाकों में आतंकी घटनाओं को अंजाम देने वाले अलकाइदा दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी सरकेंट के दो आतंकियों को पकड़ा गया हमारे साथ उत्तरपदेश के ATS हो मौनी सौफती सर मोजूद है सर कितनी बड़ी काम्याबी है बहुत बड़ी घटना को रोकाब ने देखिए ATS ने समय रहते बहुत तेजी से काम किया है ATS बढ़ाई की पातर है UP ATS ने लगातार जो है मजबूत कदम आके बढ़ाए है ये जो दो लोग पकड़े हैं ये कभी भी किसी भी घटना को अंजाम दे सकते थे और जैसा हमारे ADGLO और IG ATS ने बताया 15 अगस्त के आसपास जो है ये कोई भी समाविद घटना को कारित कर सकते थे देखिए हमारा प्रदेश sensitive प्रदेश है बड़ा प्रदेश है और हमारे प्रदेश में जैसा आपने कहा सभी sensitive places है तो निश्चे ही कुछ भी हो सकता है और जो विदेशी ऐसी ताकते हैं और इस तरह की अलकाइदा जैसे units है ये तो कहीं भी किसी भी जगे को टार्गेट कर सकते हैं तो इसमें बहुत तेजी से काम किया गया है लेकिन कहना का मकसद केवल यह है कि मानि मुक्वंते जी ने कल रात में इसको रिव्यू भी किया और बेसिकली उन्होंने कहा कि जो भी है इसको हम लोग बहुत कंपिर्टा से आगे लेकर इसकी जड़ तक जाने की कोश्ट है मंदी का नाम आ रहा है पाकिफ्तानी हैंडलर है वो इनको हैंडल कर रहा था टेली ग्राम के जरीए बातचीत कर रहे थे बहुत बड़ी साजिस को इल्योग अंजाम देने वाले थे इनके पास से प्रेसर कोकर बाम बिदेश से अफलह टाइम बंब बरामद हुआ है देखिए ये जो रामद हुआ है तो आपको सामने देखी रहा है और इसके बारे में तो हमारे पुलीस के अधिकारी बता चुके हैं लेकिन मूल बिंदू यह है कि प्रदेश की वियरस्था को सुरक्षा को और मजबूत करने के लिए एटियस को और मजबूत करने का जए एटियस को मैन पावर अतरिक दिया जा रहा है एटियस को वेपन और मजबूत करने का बहुत पश्ट पर कनेक्शन कानपुर से भी आए है कानपुर में भी छापेमारी एटियस की चल ले कितनी जगे छापेमारी चले और किस तरह आपने इस पुरे इनके मॉड्यूल क लेकिन जैसे जैसे इसमें खुलासा होता जाएगा, कारवाई होगी पॉइंट केवल यह है कि आम जन को भी बहुत सतर्क रहना है कि कहीं भी किसी भी तरह की इस तरह की कहीं कोई बात आती है लोगों को बगल में नेबर हुट में ऐसी कोई चीज समझ में आती है तो उसमें जो है उनको आगे जरूर आना चाहिए और पुलीस को, यूपी पुलीस को, एटीएस को कहीं न कहीं सपोर्ट करना चाहिए अजीत, देखिए एक बड़ी सासिश थी जिसका खुलासा हुआ है और एक के बाद एक देखिए कड़िया जोड़ी की कोश्चोडीच है, लोग अभी और गिरफतार किये गए है क्या कुछ और लोग भी गिरफतार हुएं, जरह ये भी अपडेट दीजे का, अलग-अलग जगह ओपर क्योंकि छापे मारी चल रही है तो उसके हैंडलर के बारे में क्या कहा जा रहे है अधिकर पिता पहले आपको इस वक्त की सबसे बड़ी ख़वर बता दे यूपी एटेस को हाथ लगा है कि अलकायदा की ये यूनिट किस माडूल पर काम करेंगी तो ये यूनिट काम कर रही थी डी डू इट यूरसल्फ यानि ये माडूल यह है कि आप खुद करकर बताएंगे अगर आपको कहीं बिस्पोड करना है तो पहले आप बम बनाएंगे और बिस्पोड करके दिखाएंगे ये डियू आई जो एक तरीके से कहा जा जो माडूल था वो ATS के हाथ लग गया और जिसमें जो मुसीर पकड़ा गया वो यही रिक्सा की जो बैटरी होती है उसके मादर्ण से उसके बम बनाता था और उसमें एक काफी माहिर माहिर माना जाता था तो कहीं न कहीं ये पूरी को को खोला जा क्योंकि नक्सा बरामद हुआ बहुत ही महत्पूर जगे के अयुद्या और कासी के बरामद हुए हैं मत्मतरा और गोरकपुर के बरामद हुए हैं तो इन सब को लेकर UP ATS काम कर रहे हैं और उनके माडूल को लगातार खंगालने में लगी क्योंकि ये छोटा मो का जो है वो पता चल गया है बिल्कुल और आनंद भी हमाँ साथ हैं आनंद देखिए उमर अलमांडी जो है दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की हिटलिस में मोस वांटेड हैं क्या ये तार सीधे-सीधे उससे जुड़ रहे हैं और अब किस तरीकी से जाच दिली पुलिस की स्पेशल सेल भी करने वाली है जिने की अर्पिता अगर अलकाइदा के पूरे मॉड्यूल को देखे हिंदूस्तान और अगर पूरे विश्व में तो साओधी अरब उनका एक बहुत बड़ा गड़ होता था जहां पर कई आतंगवादियों ने मिटिंग करी वहां पर ना कि सबील एमद जो गलासको में हमला हुआ था लंडन में उसका भाई जब कफील एमद महां पे सुसाइट बंबर बन के मारा गया था उस डॉक्टर सबील एमद ने उस चाशीड में एनाईय की कई एहम खुलासे किये थे कि किस तरह से साओधी अरब में अलकाइदा के तमाम ज सबील एमद को बताया था कि एक अलकाइदा का अतंगबादी इसका नाम अब्दूल रहमान था वो पाकिस्तान गया वहाँ पर उसने हापिस सईस्त मुलकात करी और सबसे चोकाने वाली बात है कि जक्यूल रहमान से उसने पेशावर की जेल में मुलकात करी जहां पर आईय हुआ है वो भारत में लोगों को रिक्रूट करने के लिए भेज रहा है उन्हें लॉजिस्टिक और हतियार जो है मोहिया करा जा रहा है अलग लग तरीकों से बहुत बड़ा मॉडियोल हो जिसमें कई अजन्सिया देश की जो है फिर से आप काम करने में जुट गई है बिल क्या जा रहा है कि उमर हलमांडी का ठिकाना पाकिस्तान के पेशावर और क्वेटा में है जहां से वो इन लोगों को निर्देश दे रहा था लेकिन एक छोटे से ब्लास्ट की वज़ेस से एटियस को इन आतंक्यों का सुराख मिल किया पुक्त कारे के लिए उमर हलमंडी द्वारा भारत में अल-काइदा इंडियन सबकॉंटिनेंट मड्यूल के संगठन में सदस्यों की भरती तथा उन्हें रेडिकलाइज करने का कारे किया जा रहा है इसी के अंतरगत उमर हलमंडी ने कुछ जहादी प्रविर्थी के व्यक्तियों को लखनों में चिन्हित कर एवं मुने नियुक्त कर अल-काइदा का मड्यूल को खड़ा किया गया है या मड्यूल अंसार गजवातुल हिंद जो की अल-काइदा का ही अंग है के अंतरगत आतंकी घटनाओं को अंजाम देने के लिए तियार किया गया है लखनों के काकोरी से गिरफतार किये गए दोनों आतंकीों की सासश कितनी बड़ी थी इस बात का अंदासा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इनके पास से बड़ी मात्रा में विसफोटक मिले है न्यूस 18 के अजी सिंग की खबर है कि यूपी ATS के इस ओपरेशन के बाद आतंकीों के घर से आईडी दो प्रेशर कुकर बम टाइमर डिवाइस बरामत की गई ATS के ओपरेशन के दौरान ही मौखे पर मौखे पर मौखे बम निरोदक दस्ते ने घर से मिले एक विसफोटक को निश्क्रिये कर इसे अपने कबजे मिलिया इसके अलावा ATS की टीम को वौखे से हथियार भी मिले कल काकोरी से दो आतंकियों की गिरफतारी के बाद UP पुलिस एलर्ट पर है आतंकियों के दूसरे साथियों की तलाश तेज हो गई है रेल्वे स्टेशन्स और ट्रेनों में भी तलाश ये भियान चलाय जा रहा है रेल्वे पुलिस को शक है कि गिरफतार किये आतंकियों के कई और साथी है जो फिलाल फरार है अब पुलिस को उनकी तलाश है प्लेटफॉर्म पर भी यात्री संदित वियाती को अनदरायात उसके सामान की चेक ही किया गया है अयोध्या से इसी बीच एक बड़ी ख़बर आ रही है साथी संदे होने पर गाड़ियों की तलाशी भी ली जा रही है पांच जिलाई 2005 में आयोध्या में एक आतंक की हमला हो चुका है लिहाजा सुरक्षा के लिहाज से यूपि पुलिस पूरी तरह से सतर्क है लगनों में हम लोगो कुछ सुचना मिली की जो है कुछ सातंगबादी पकड़े के हैं उसको मद्दे नज़र हम लोग आउर हाई लड़ करते वे चेकिंग कर रहे है जैसा कि आप देख रहे हैं पूरू में भी हमारे यहाँ पर ड्यूटी पर लगे सभी सुरक्षा कर्मी चेकिंग कर रहे हैं एक एक आदमी को एक गाड़ी की आईड़ी देखी जा रही है और बाहरी बर्यक्ति यहीं नई बलकि इंटर्नल गाड़ीयों को भी हम लोग चेक कर रहे हैं अब ख़बर सेलाब के कहर से चुड़ी दिल्ली में जहां पर देखिए दिली एंस्यार की लोग जहां बारिश के लिए तरस रहे हैं वहीं देश के कई हिसों में बारिश आफवत बन गई है भारी बारिश की वज़े से कई शेरों में सडकों पर सलाब नज़र आ रहा है बारिश के कहर से कई जगाओं पर मकानों और होटेल्स को नुखसान पहुचा आसमानी आफवत की 6 तस्वीरें के आपको हम दिखा रहे है हमाचर प्रदेश के धर्मशाला में बादल फटने से कई गाड़ियां इसकी चपेट में आ गई है हमाचर प्रदेश के कांगड़ा में लोग आफवत की बारिश से परिशान है उत्राखंड के रामदगर में नदी का जलिस्तर बढ़ने से बाब बेटे डूब गए चमोली में हर जगे सड़क पर पत्था तूट कुट कर आने से बद्री ना थाईवे जो है वो बंद कर दिया गया उत्राखंड के विकास नगर में बारिश से नदी उफान पर है आज़े से वहाँ के हालात बिगड गए भारी बारिशो की वज़े से वहां के एक नाले में सलाव आ गया उसका पानी सड़को पत्तीती से पहने लगा जिसमें कई गाड़ियां बैह बह थे आसपास यालाखों में भी पानी भर गया बादल फटने की वज़े से कई होटेल्स को भी नुकसान पहुचा तो ये हिवाचल प्रदेश की तस्वीरें आप देखिए बादल फटने की वज़े से ये सहलाब से सिती उमर पड़ी है गाडियां जो पारकिंग में खड़ी थी वो इस सहलाब के साथ भैती नजर आ रही है तो किस तरीकी के सितीयां उस समय बनी जब नाला भारी बारिश के बाद उफान पर आ गया और उसके बाद सब कुछ अपने साथ बहा ले जाने के लिए मानो उताफला हो गया जो गाडियां वहाँ पारकिंग में खड़ी थी वो भी सहलाब के साथ बहते नजर आई वहीं अब जब इतनी तेज पानी का बहाव होगा तो कटान की सिती भी पैदा होगी जर जर मकानों पर सबसे जादा खत्रा कई इमारत जो है उनका कई आगे का हिस्सा जो है वो भी पानी के बहाव के साथ बहता नजर आया है तो जर देखिए तस्वीरे किस तरीके से सेलाब उम्डा भारी बारिश वहाँ पर हो रही है और ये बारिश अब लोगों के लिए आफवत लेकर आ रही है ये सड़क का हिस्सा आप देखिए चड़क और पुल हर कुछ ये पानी अपने साथ बहा कर ले जाने के लिए मानो बेताब हूँ अगरने इसकी वादे तो मैं सरी लोगों से अपीर करना चाहूँगा कि क्योंकि बरसात का सीजन शुरू हो गया है और बरसात के सीजन में हमें कभी पता नहीं चलता कि कब आइटस के पर बारिश हो जाती है पाहड़ों में बारिश हो जाती है और क्योंकि कांगडा का हमारा जो विचलाक शित्य पढ़ता है वहाँ पर पता नहीं चलता कि कब पाहड़ों में बारिश हो गया पर पानी गस्तार एक दम बढ़ करके जो लोग खड़े में नाहरे होते हैं तो उनकी जान को कभी भी खत्रा खुज़ आ है तो बादल फटने की वज़े से इलाके में भारी नुकसान हुआ यह बताए जो आ रहा है कि कई लोग बादल फटने की वज़े से आई बार की वज़े से वहाँ पर फज़ गए दो तस्वीरें जरम आपको दिखा दें पहली तस्वीर वहाँ बहने वाले एक नाले की जिसमें बादल फटने की वज़े से बार आ गई दूसरी तस्वीर बादल फटने की वज़े से आई बाड में बहती गारीयों की है तो इदो तस्वीरें जहांपर एक तरफ बादल फटने से बाड जैसे हालात बन गए वही सेलाब में जो गारियां खड़ी थी वो बहती हुई नजर आए तो यह तस्वीरें दो ज़रा इस्ति को बया करने के लिए यह तस्वीरें ही काफी है मानसून की बारिश के बाद इस्ति कुछ ऐसी कि नाले उफान पर आ गए और सेलाब सा भैता हुआ अब लोगों के घरों के बाहर नजर आ रहा है तो यह तस्वीरें ज़रा आप देखिए किस तरीके से उफान पर अब यह नदी नजर आ रही है जो नाले हैं वो भी उफान पर हैं और जो सड़क आ रहे हैं पुल आ रहे हैं मकान सब कुछ अपने साथ बहा कर ले जाती हुई ये तस्वीरें जरा आप देखिए ये पुल है जिसको भी पानी का तेज बाहाव अपने साथ बहाता हुआ ले गया वहिवांचे प्रदेश के कुलू में तो भारी बारिश की वज़े से सड़क पर पहार का मलबा आ गया जिसकी वज़े से एक कार मलबे में फस गई मामले की जानकारी फॉरन पुलिस और प्रशासन को दी गई जिसके बाद खुदाई करने वाली मशीन की मदद से कार को मलबे से बाहार निकालने का काम शुरुक किया हीवान्चे प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश हो रही है जिसकी वज़े से नदी नाले उफान पर है दो तस्वीरें पहली तस्वीर कांगडा की जहां भारी बारिश की वज़े से वहाँ बहने वाली एक नदी में सहलाब आ गया दूसरी तस्वीर कुलू की जहां एक कार बारिश की वज़े से पाहार से आये मलवे में फज गई इसके अलावा बता दें हिवांचे प्रदेश में भारी बारिश के बाद शिमला के रामपुर में जाकडी के पास नैशनल हाईवे ब्लॉक हो गया तो दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से भारी बारिश के बाद लदियां उपान पर हैं और पानी जो है वो अलग-अलग इलाकों में भी पहुशता जा रहा है खत्रा उन इलाकों पर भी मंडराता नजर आ रहा है तो थोड़े नस्दीक है वहीं देखिए कु अटाने के लिए मशीन मंगाई गई उसके बाद मलबे को आसपास हटाए गया और इस कार को निकालने की कोशिश के गई सड़क बंध होने के बाद जम्मू से कश्मीर के तरफ जाने वाली सभी गाडियों को रोक दिया गया रास्ता बंध होने के वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया जिसे लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पग रहा है हाला कि प्रिशासन की टी में खुदाई करने वाली मशीन की मदद से हाईवे से पत्थरों को अटाने की काम में जुटी है तो ये तस्वीरें आप देखिए जरा भारी बारिश की वज़े से ये हाईवे की तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे जहां पर देखिए भारी पत्थर जो है वो सड़क पर आकर गिर गए उन्हें अटाने का काम चल रहा है लेकिन भारी बारिश की वज़े से ये सिलसला रुक नहीं रहा है बार बार पाहार जो है वो सड़क पर गिर रहे है जिसके बात से ये हाईवे भी बंद करना पड़ा है बड़े पहार के ये टुकडे आप देखिए गनीमत ये रही कि उसक्त कोई गाड़ी यहां से गुजर नहीं रही थी वक्त रहते ही वहां रास्ते को बंद कर दिया गया था फिलहाल ये तस्वीरे उधंपुर की वह उत्राखन के कई जिलों में भारी बारिश हो रही है चमौली में तो भारी बारिश की वज़े से बद्रिनाथ हाईवे कप पर पहार का मलबा आ गया और यहीं नहीं बद्रिनाथ हाईवे पर मलबा आने की वज़े से इसको सास जगहों पर बंद किया गया जिससे लोगो को काफी परिशानी हो रही है तो ये तस्वीरे ज़रा आप देखिए बद्रिनाथ हाईवे को भी बंद करना पड़ा क्योंकि वहाँ पर भी जब बारिश होती है पहाडों पर तो पहाड की गिरने का सिल्सला भी जारी रहता है बड़े बड़े हिस्से सड़क पर तूटकर गिर जाते हैं जिसकी वज़त से यातायात वहाँ पर ठप हो जाता है अब ख़बर आस्मान से बरसी मौत से जुड़ी अगली खबर राजस्थान के जैपुर से राजस्थान के आमेर में आस्मानी बिचले गिरने से 11 लोगों की मौत की खबर है मौसम में आए बदलाफ के बाद बड़ी संख्या में लोग आमेर की पहारियों पर घिलने पहुचे थे वहां अचानक बिचले गिर गई बिचले गिरने से 11 लोगों की मौत की खबर है 12 लोग गंभी रुप से जुलज गए बिचले गिरने की जानकारी मिलते ही पुलिस और SDRF की टीम वाक्ते पर पहुची और घायल लोगों को पौरन अस्पताल पहुचाए गया जिस जगह आस्मानी बिचले गिरी वहां दोनों और गहरी खाई है रेस्क्यो ऑपरेशन अभी भी जारी यह हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं किस तरीके से आस्मानी बिचले गिरी जिसके बाद 11 लोगों की मौत की खबर है कई लोग अभी जुलसे हैं अस्पताल में भरती हैं फिल्हार रेस्क्यो ऑपरेशन वहां पर जारी है टीमें वहां पर मौजूद हैं और क्योंकि दोनों तरफ खाई हैं कहीं कोई लोग खाईं पर तो गिरे नहीं हैं घायल लवस्था में तो नहीं है इसलिए रेस्क्यो ऑपरेशन भी चलाए जा रहा है अभी भी ये रेस्क्यो ऑपरेशन वहां पर जारी है साथी साथ मिलाज भी उन दूगों का जारी है जो बिजली गिरने से जुलसे हैं को सुसना भी जोई बिजली की इन गिरने की सुसना मिली दो जवानों को मैंने तुरंत बेजा कि पहले वहां पहुंचें और मुझे बताएं कि क्या पोजिशन है और कहां गिरा है हमारे दो लड़के बबलु शैन और एक साइध खान दो लड़के वहां जल्दी से जल्दी पहुंचें उन्होंने जाकर के मुझे बताया कि यहां तो बहुत सारे आदमी बेहोस पड़े हैं कोई तरफर रहा है कोई यह कर रहा है तो मैं तुरंत अपनी टीम के साथ में 30 से 35 में वहां से लेकर के तुरंत रवाना हुआ पंदरा आदा गंटे के अंदर मैं यहां पहुंचा तो फर्स्ट जो टीम बेजा मैंने 25 से 35 में की बेजा था उसके बाद में सर्च रेस्क्यू हमने स्टार्ट किया पहले मैं आपको रेस्क्यू की तस्वीरे बता देता हूँ यहां से अभी रस्ट के जरीए इस दिवार से देखिए कि नजर आ रहा हूँगा यहां रेस्क्यू टीम है जो SDRF के जवान है वो देखिए कि कैसे यह जो फोर्ट की दिवार है इसके जरीए रसी लगा कर उससे पीछे की तरफ पीछे क्योंकि बिल्कुल पीछे जंगल है जहां पर यह आशंका सामने की तरफ से रस्क्यू किया जा सुका इसलिए पीछे की तरफ से होराब यहां रस्षियों की तरफ से पीछे उतारा जारा पीछे जाड़ियों के इंदर जा नीचे देखा जाएगा और तकरीबन 2000 फिट की गहराई है नीचे कितने जाएंगे यह मैं आपको यहां से गहराई से बता देता हूं कि यह देखिए कि यहां पर सामने जो आमेर किला है यह बड़ा मनौरम द्रश्य रहता आमेर किला का लोग देखने के लिए इसलिए देश बर से नहीं दुनिया बर से सेलानी यहां पर आते हैं इस पोड़ को देखने के लिए और इस कूबसृती को निहारने के लिए इसलिए मैं जहां खड़ा होता हूँ वहां खड़े होकर हो रहें अब यहां तस्वीर के अंदर सबसे ज़्यादा मौते हुई है यहां पर भी रेस्क्यू टीम है आस पास में तला जी आप बताएं कि अभी क्या अभी भी चल रहा आपका उपरेशन बिलकुल सर अब क्या आपने इस साइड में सुबह से सुरुगों सुबह से सर्च कर लिया इस साइड में और पीछे भी कर लिया लेकिन कोई कुछ एक भी आज भी नहीं ला अभी तक नहीं मिला तो देखे देखे अब लगबग रेस्क्यू आपरेशन है वो अपने अंतिम चरन के अंदर है क्योंकि अब जो अभी तक जो रेस्क्यू टीम है उसका आकलन ही यह है कि शायद अब कोई नहीं हो लेकिन फिर भी कोशिश की जा रही है कि आस पास में और तो कोई ऐसा नहीं हो कि जो अलावार रहे जाए इसलिए यह अंतिम चरन करेश को पुष्टी होई है जालावार में बिचली गिरने से एक लोग की मौत की खबर है चार तस्वीरें आपकी टेलिवीजन स्क्रीन पर चार जिलों की जहां आस्मान से आफवत परसी प्याम मोधी ने राजस्थान में आस्मानी बिचली गिरने से हुई मौस पर दुख जताया उन्होंने एक ट्वीट किया और लिखा कि राजस्थान के कुछ इलाक्पों में आकाशी बिचली गिरने से कई लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी इससे अत्यंत दुख मैं मृत्यकों के परिजनों के प्रती अपनी गहरी समवेधना व्यक्त करता हूँ उपी के आस्मानी बिचली गिरने से राज्च में अब तक 40 लोगों की मौत की खबर है कानपूर और आसपास के जिलों में 18, प्रयागराज में 13, कौशामबी में 3, प्रतापगड में 1, आगरा में 3 और वारांसी राइवरेली जिले में एक एक व्यक्ती की जान चली गई है फिरोजाबाद में बिचली गिरने से तीन लोगों की मौत की खबर है, आसमानी बिचली गिरने से कई लोग घायल हुए हैं, यही नई आसमानी बिचली गिरने से कई मवेश्यों की भी जान चली गई योगी आदित्यनाथ की दफ्तर की तरफ से ट्वीट किया जिसमें लिखा गया कि यूपी के सीम योगी आदित्यनाथ जी ने चित्रकूट, उननाव, प्रयागराज, फिरोजाबाद, कौशामबी, कानपुर नगर, कानपुर देहाद में, आकाशिय बिचली गिरने और गा जनहानी पर शोक व्यक्त किया, उन्होंने मृतिकों के शोक संतिप्त परिजनों के प्रति समवेधना व्यक्त की है प्यम मोदी ने उत्तर प्रदेश में आस्मानी बिचली गिरने से हुई मौद पर दुख चताया, प्यमो के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया और लिखा गया कि उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में आकाशिय बिचली गिरने से हुई जनहानी घृदय विदारक है इस रासदी में जिन लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी, उनके परिजनों के प्रती मैं अपनी शोक समवेदना प्रकट करता हूँ इश्वर उन्हें इस दुख को सहने की शक्ती दे कोरोना की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई है, अभी भी हर दिन 40,000 से ज्यादा केस आ रहे हैं हर रोज इस महामारी की वज़े से 800 से ज्यादा लोगों की जान जा रही है लेकिन इसके बाद भी लोग समहलने को रासी नहीं है कोरोना केस में कमी आने के बाद अनलोक प्रक्रिया के तहत बाबंदियों में ढील दी गई जिसके बाद छुट्टिया मनाने की जैसे होड सिमच गई खासकर हिल स्टेशन पर मौज मस्ती करने के लिए लोगों का सलाब उमर पड़ा है आपके सामने ये पांच तस्वीरे हैं पहली तस्वीर हिमार्च प्रदेश के राजधानी श्रिमला की यहां वीकेंड पर सैलानियों की भारी भीर छुट्टिया मनाने पहुच गई दूसरी तस्वीर मुंबई के नस्दीक लोनावला की यहां भी लोग बेखॉफ होकर घूमने फिरने में मश्कूल है तीसरी तस्वीर उत्राखन के मसूरी की यहां सैलानियों की वज़े से दहरादून मसूरी सड़क पर लंबा जैम लग गया चौती तस्वीर जमु कश्मीर के पठनी टॉप की है यहां भी मौज मस्ती करने वाले लोगों का हुजूम उम्रा दिखा पांच्वी तस्वीर जो आप देख रहे हैं वो दिल्ली की है जन्पत मार्केट की जहां खरिदारी के लिए लोगों की भीड जुटी दिखाई दी है सबसे पहले हम आपको उत्रा खंड लिए चलते हैं और इस पहाड़ी राज्जी के शहरों में घूमने फिरने वालों का मेला वहाँ पर लगा है वो तस्वीर हम आपको दिखा देते हैं हर तरफ सर्फ सैलानी दिख रहे हैं कोरोना से बेखौफ ये लोग अपने बच्चों को लेकर मौज मस्ती करने के लिए वहाँ पहुचे दो तस्वीरे टीवी स्क्रीन पर है पहली तस्वीर ननिताल की और यहां घूमने फिरने के लिए सैलानीयों का हुजूम उमड़ा हुआ है दूसरी तस्वीर जो आप देख रहे है वो देरादून मसूरी की सड़क का है जहाँ पर शहर से गारियां जो वहाँ पहुच रही है परेटम जो पहुच रहे है उसकी वज़े से गारियों की संक्या बड़ी है कई घंटों ता लोगों को जैम से दो चार होना पड़ा है अब ज़रा उत्राखन के ननिताल से आई इन तस्वीरों को बड़ेखे मौज मस्ती करने वालों का यहाँ जैसे सलाब उमर पड़ा है भीड इतनी कि शहर में पैर तक रखने की जगे नहीं है ना कोरोना का खौफ है ना नियमों को मानने का डर है लोगों ने जैसे ठान लिया हो कि उन्हें कोरोना हो ही नहीं सकता है ऐसा लग रहा है जैसे कोरोना देश में कभी आया ही नहीं जबकि हकीकत ये है कि तीस्ट्री लहर का खत्रा बना हुआ है और ऐसे हालात रहे तो तीस्ट्री लहर आने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। हालात संभालने के लिए प्रिशासन ने वहाँ सक्ति वरतनी शुरू कर दी है। कोरोना के नेगेटिव रिपॉर्ट और हर्टेल में बुकिंग नहीं होने पर सलानियों को वापस भीजा जा रहा है। यही नहीं जो लोग ट्राफिक नियम और कोरोना नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, उनका चालान भी हो रहा है। जिलादिकारी महदे द्वाराज बताया गया है कि जो भी टूरिस्ट आ रहे हैं आपे, तो टूरिस्ट पर या तो उनके बाद होटल की बुकिंग है अपनी, और उस होटल में पार्किंग हो तो उनको जो है बहानों को जाने दिया जाएगा। जो भी टेस्ट होगा वो और उनन देरादुन स्मार्ट सिटी में अपने को डाउनलोड कर रखा हो अगर जिसके पास होटल की बुकिंग नहीं होगी, उसको कदापी जो है यहां से उपनी, यहीं पर पार्क करेंगा और शटल सेवा के द्वारा जाएगा। जो तस्वीरें आ रही हैं, हिल स्टेशन की, मसूरी की हमने देखी, कई गाड़ियों को भी वापिस भी भेजा गया। आपने 50% होटल में कैप भी लगा दिया, लेकिन यह खतरा तो राज्य के लोकल लोगों के लिए भी हो जाता है ना, फिर इतने टूरिस्ट आएंगे, जो बात कावण यातरा पे लागू है, वो टूरिस्ट पे भी लागू है। मास्क भी दे रही है, मास्कों का वित्रण भी हो रहा है, तो कोरोना को लेकर हम पूरी तरह से सजग है। महीं कावण यातरा पार, पुशकर सिंग धामी ने कहा कि लोगों की जान बचाना ज़्यादा जरूरी है, और भगवान भी नहीं चाहेंगे कि किसी की जान चाहे। ऐसे में कावण यातरा पर फैसला लेने से पहले सभी पहलूँ पर बात हो रही है। यातरा है, वो यातरा केवल पांच लाग, दस लाग, भीस लाग की नहीं होती है। जब फुल कैपिसिटी में यातरा चलती है तो वो तीन करोड तक पहुंसती है। और पंदरा दिन में तीन करोड लोगों का आगमन होता है वहां। लेकिन ये आस्ता और सरदा से जुड़ा हुआ विसायत तो है हमारा। लेकिन उससे ज्यादा अभी जरूरी है हमारे लिए कि लोगों की जानमाल की शुरक्षा। क्योंकि भगवान भी कभी नहीं चाहेंगे किसी की वहां पर जान जाएं। उनको भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए सारे पहलों पर विचार हम कर रहे हैं। अधिकारी लेवल पर उसकी बारताएं चल रही हैं। इस बीच इंडियन मेडिकल एससेशन ने कावड यात्रा टालने के मांग की न्यूज 18 के दिबांकर भट की ख़वर है कि आयमे ने उत्राखंड ने सियम पुशकर धामी को चिठ्थी लिखी है और तीसरी लहर के खत्रे का हवाला दिया है।